लांस नायक दीपक आले, प्रथम बटालियन, तीसरी गोरखा राइफल्स। अप्रैल 2017 में जम्मू और कश्मीर के कुपवाड़ा ज़िले के क्षेत्र में पोस्ट कमांडर की ड्यूटी करते समय लांस नायक दीपक आले ने अपनी पोस्ट के आगे कुछ संदेहास्पद हरकत महसूस की और तुरंत अपनी आसपास की पोस्टों को आगाह किया। वे अपनी व्यक्तिगत सुरक्षा की बिल्कुल भी परवाह न करते हुए अत्यंत दुर्गम बर्फीले ऊंचे भूभाग में बहुत तेज गति के साथ रेंगते हुए आतंकवादियों के नज़दीक पहुंच गए जो बाढ़ को पार करने वाले थे। जब आतंकवादी उनके सटीक निशाने पर पहुंचे तब उन्होंने स्वचालित बंदूक से सटीक और भारी गोलीबारी करते हुए दोनों आतंकवादियों को वहीं ढेर कर दिया। उसके उपरांत उन पर आतंकवादियों के समूह द्वारा भीषण गोलीबारी की गई, परंतु इसके बावजूद वे उत्तम युद्ध कौशल का प्रदर्शन करते हुए 100 मीटर रेंगते हुए तुरंत कार्रवाई दल को सामरिक रूप से उपयुक्त स्थिति को पाने में सहायता के लिए पहुंचे, जिसके परिणाम स्वरूप तीसरा आतंकवादी भी मारा गया। तत्पश्चात उन्होंने चौथे आतंकवादी को देखा और उसकी सही स्थिति बताकर उसे मार गिराने में सहायता की। लांस नायक दीपक आले ने कर्तव्य निष्ठा से ऊपर उठकर अदम्य साहस, निस्वार्थ समर्पण और वीरता का प्रदर्शन किया। लांस नायक दीपक आले।